जिन्होंने लोन लिया है उन्होंने जरूर सुना होगा CIBIL स्कोर के बारे में, CIBIL रिपोर्ट के बारे में। ये CIBIL रिपोर्ट मिलता कहाँ से? CIBIL रिपोर्ट मिलता है ट्रांस यूनियन CIBIL से। ट्रांस यूनियन CIBIL एक Credit Bureau है जहाँ से क्रेडिट रिपोर्ट मिलता है। हमारे पास ऐसा कोई कोई कस्टमर आया है जिन्होंने आके बोलते हैं मेरा CIBIL स्कोर ख़राब है, उस कारण से मेरे को लोन नहीं मिला है, क्रेडिट रिपोर्ट में प्रॉब्लम है, उस कारण से मेरा लोन रिजेक्ट हुआ है। हम लोग उस कस्टमर का CIBIL रिपोर्ट चेक करके देखते हैं, उनका CIBIL रिपोर्ट में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है जिस कारण से उनका लोन रिजेक्ट हो सकता है। कभी-कभी ऐसा भी हुआ है हम लोग कस्टमर का CIBIL रिपोर्ट ठीक कर दिया हो, उसके बाद कस्टमर फिर से लोन के लिए अप्लाई किया है और वो लोन रिजेक्ट हो गया है। कस्टमर हमको फ़ोन करके ये बोलते हैं आपने मेरा CIBIL रिपोर्ट ठीक नहीं किया है क्योंकि CIBIL स्कोर के वजह से मेरा फिर से लोन रिजेक्ट हो गया है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है क्योंकि ट्रांस यूनियन CIBIL छोड़ के और भी तीन Credit Bureau है, वो है Equifax, Experian, CRIF Highmark. ये तीनों कंपनी भी क्रेडिट रिपोर्ट देते हैं और उसका credit score भी रहता है। वो जो कस्टमर जिन्होंने बोल रहे हैं कि मेरा CIBIL स्कोर के कारण से मेरा लोन रिजेक्ट हुआ है, हो सकता है जिस क्रेडिट इंस्टीट्यूशन ने उन्होंने लोन के लिए अप्लाई किया है वो credit institution trans union CIBIL का रिपोर्ट चेक नहीं किया है, उसकी जगह में दूसरा किसी Credit Bureau का रिपोर्ट चेक किया है। और हम लोग भी जिस कस्टमर का CIBIL रिपोर्ट ठीक कर दिया हो, बाद में जाके उसका लोन रिजेक्ट हुआ है, हो सकता है वो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन दूसरा किसी Credit Bureau का रिपोर्ट चेक किया है जहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम था, उस कारण से उनका लोन रिजेक्ट हुआ है। हर कोई कस्टमर दूसरा किसी Credit Bureau का जो रिपोर्ट होता है उसको CIBIL रिपोर्ट क्यों बोलते हैं और दूसरा किसी Credit Bureau का जो credit score होता है उसको CIBIL स्कोर क्यों बोलते हैं? क्योंकि CIBIL पहला कंपनी है जिसको सबसे पहले लाइसेंस मिला है कस्टमर का जो लोन हिस्ट्री है उसको रिकॉर्ड रखने के लिए और उसके बेसिस पे credit score जनरेट करने के लिए। CIBIL जिसका पूरा नाम है credit information bureau India limited, CIBIL को लाइसेंस मिला है आरबीआई से 2000 में। 2010 तक हर कोई bank manager CIBIL report check करते थे, CIBIL स्कोर चेक करते थे कस्टमर को लोन देने के लिए। सिर्फ कस्टमर का नहीं, बैंक का जो मैनेजर है उनको भी हैबिट हो गया था CIBIL का जो क्रेडिट रिपोर्ट था उसको CIBIL रिपोर्ट कहना और उनका जो credit score था उसको CIBIL स्कोर कहना। उसके बाद 2010 में जो तीन कंपनी है Equifax, Experian, CRIF Highmark, उनको लाइसेंस मिला है। उस टाइम से कुछ क्रेडिट इंस्टीट्यूशन और भी जो तीन Credit Bureau है वहाँ से क्रेडिट रिपोर्ट चेक करना शुरू किया, मगर वो जो पुराना हैबिट था CIBIL रिपोर्ट और CIBIL स्कोर कहना, वो हैबिट रह गया है। इसलिए कस्टमर लोग भी दूसरे किसी क्रेडिट इंस्टीट्यूशन का रिपोर्ट को, स्कोर को CIBIL रिपोर्ट कहते हैं।
ये जो चार Credit Bureau है इसके अंदर में अंतर क्या है? इसके अंदर में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। हर कोई Credit Bureau जो स्कोर बनाते हैं उसका पैरामीटर एक ही है, मगर स्कोर अलग-अलग होता है चार Credit Bureau में, इसलिए क्योंकि हर Credit Bureau में एल्गोरिदम डिफरेंट होता है। हर किसी कंपनी में स्कोर 300 से लेके 900 के बीच में होता है। हर कोई Credit Bureau कस्टमर का जो रिपेमेंट हिस्ट्री है, जो क्रेडिट मिक्स है, जितना टाइम से लोन कस्टमर लिया है, ये सारी चीज़ के ऊपर स्कोर बनाते हैं। अभी कुछ क्रेडिट इंस्टीट्यूशन ट्रांस यूनियन CIBIL को छोड़ के दूसरा Credit Bureau फॉलो कर रहा है, इसलिए क्योंकि CIBIL का जो रिपोर्ट है उस थोड़ा बहुत कॉस्टली होता है। इंडिविजुअल कस्टमर भी एक CIBIL रिपोर्ट खरीदना चाहेगा तो उसको 550 देना पड़ता है। और भी तीन जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है वहाँ से आप CIBIL रिपोर्ट 300 से लेके 400 के बीच में देके एक रिपोर्ट खरीद सकते हो। फिर भी हर Credit Bureau का आरबीआई के गाइडलाइन के हिसाब से हर क्रेडिट इंस्टीट्यूशन में हर किसी कस्टमर को हर साल में एक फ्री क्रेडिट रिपोर्ट मिलते हैं। एक फ्री रिपोर्ट के बाद आप क्रेडिट रिपोर्ट और भी लेना चाहते हो उसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन फ़ी देना पड़ेगा। सब्सक्रिप्शन फ़ी डिपेंड करता है कितना दिन के लिए आप सब्सक्रिप्शन लेते हो। ट्रांस यूनियन CIBIL अभी भी सबसे पॉपुलर है क्योंकि ज़्यादातर बैंक एंड क्रेडिट इंस्टीट्यूशन अभी भी ट्रांस यूनियन CIBIL का स्कोर चेक करते हैं। कोई कोई non banking finance company Equifax, Experian, CRIF Highmark का रिपोर्ट चेक करते हैं, चेक करके लोन देते हैं। मगर पीएसयू बैंक हो या तो कोई प्राइवेट बैंक भी हो, दूसरा किसी Credit Bureau का इंफॉर्मेशन चेक भी करेगा, फिर भी वो ट्रांस यूनियन CIBIL का भी रिपोर्ट चेक करते हैं। कोई कोई पीएसयू बैंक CRIF Highmark का रिपोर्ट चेक करता है, इसलिए क्योंकि वहाँ पे माइक्रो फाइनेंस कंपनी से जो लोन लेता है उसको भी रिपोर्ट रहता है, फिर भी वहाँ पे भी CIBIL रिपोर्ट चेक होता है। CIBIL रिपोर्ट आप कैसे फ्री में ले सकते हो उसके लिए मेरा एक डिटेल वीडियो है, वो वीडियो आप चेक कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। सिमिलरली और भी जो Credit Bureau है वहाँ से भी आप ऐसे ही रिपोर्ट चेक कर सकते हो, मगर रिपोर्ट निकलने का थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि CRIF Highmark में पहला फॉर्म जो है फिलअप करने के बाद आपको एक लिंक चला जाएगा ईमेल में, वो लिंक क्लिक करके आपको फॉर्म फिलअप करना है, फॉर्म फिलअप करके सबमिट करना है। उसके बाद जो रिपोर्ट आएगा एक दो दिन बाद आपका ईमेल आईडी में। ट्रांस यूनियन CIBIL में आपको रिपोर्ट इंस्टेंट मिल जाएगा फॉर्म फिलअप करके सबमिट करने के बाद। हाँ, वहाँ पे थोड़ा बहुत वेरिफिकेशन और भी रहता है, जैसे कि मोबाइल में ओटीपी आता है, कभी-कभी अकाउंट डिटेल का वेरिफिकेशन भी वहाँ पे करते हैं। CIBIL रिपोर्ट में आपका कुछ एरर आएगा, वो कैसे आप ठीक करोगे उसके लिए मेरा डिटेल वीडियो है। CIBIL रिपोर्ट में आपको राइट अप रहेगा या तो settlement रहेगा, आप कैसे ठीक करोगे उसके लिए भी मेरा अलग-अलग वीडियो बना हुआ है यूट्यूब चैनल में, वो भी आप चेक कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। CIBIL रिपोर्ट छोड़ के Experian या तो CRIF Highmark में आपको कुछ प्रॉब्लम रहेगा, वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करोगे, इसके लिए आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। ज़्यादा ऐसा कमेंट आ जाएगा तो मैं उसके लिए भी अलग-अलग वीडियो बनाएंगे। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसा ही CIBIL score related, loan related, finance related topic में वीडियो बनाता हूँ। मिलता है अगला वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी, बी हेल्दी।